नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल everyday inspiration में।
कुंडली में बुध की स्थिति खराब हो तो शिक्षा में एकाग्रता की कमी होती है। वहीं अगर बुध शुभ स्थिति में हो तो बुद्धि तेज होती है, साथ ही व्यापार और शिक्षा में उन्नति मिलती है। वही बुध को मुख्य रूप से त्वचा का कारक माना जाता है। कुंडली में बुध पीड़ित होने पर त्वचा को खराब कर देती है। व्यक्ति के चेहरे पर दाने निकलने लगते हैं और त्वचा पर खुजली महसूस होने लगती है और झुर्रियाँ पड़ने लगती है। त्वचा रूखी और बेजान नजर आने लगती है। अगर आपकी कुंडली में भी बुध कमज़ोर है तो आपको उसे शांत करने के लिए विशेष उपाय करना चाहिए। बुध ग्रह को मजबूत करने के लिए भगवान श्री कृष्ण और भगवान राम की पूजा करनी चाहिए। इसके साथ ही प्रत्येक बुधवार को भगवान गणेश जी को दुर्वा चढ़ाने से भी बुध मजबूत होता है। बुधवार के दिन गाय को हरी घास खिलाने से भी बुध की अशुभता कम होती है। इसके अलावा बुधवार के दिन बुध के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। बुधवार के दिन किसी किन्नर को हरे रंग के वस्त्रों में रुपए रखकर दान करें। इस दिन गणेश जी के मंदिर जाकर साबुत हरी मूंग हरे कपड़े में बांधकर श्रद्धा और विश्वास के साथ चढ़ाए। बुधवार के दिन हरे रंग के कपड़े पहने। बुध ग्रह से जुड़े दोष को दूर करने के लिए बुधवार के दिन छेद वाले तांबे का सिक्का या टुकड़ा लेकर बहते हुए जल में प्रवाहित करें। बुध ग्रह से जुड़े दोष को दूर करने के लिए बुधवार के दिन सभी प्रकार के विघ्न बाधाओं को दूर करने के लिए भगवान गणेश की पूजा अत्यंत शुभ मानी जाती है।
आशा है कि आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।